हम सभी नए साल को लेकर कई तयारियां करते हैं, अपने आप से बहुत सारे बादे करते हैं, लेकिन बादा शब्दी एक ऐसा है जिससे हम अपने उपर एक दवाव सा बना देते हैं कि पूरा करना है, देखा जाये तो जालतर बादे जीवन शैली को स्थ बनाने या नीमित्त बदलने का प्रयास करें, ये आदते घुद पर सकती बरत कर कड़ी परक्षाइं देनी की नहीं हैं, बलकि ये आदते हैं सही खानपान की मदद से, सेहत पानी की, हमें हर रोज क्या अवश्यक भूप से खाना ही चाहिए, और किस समय क्या खाना चाहिए, ताकि हम सौस रह सक आईए जानते हैं, दोस्ते यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, नमबर एक सही मातरा में पानी पीना, इन बर में हमें कम से कम 2-3 लिटर पानी जरूर पीना चाहिए, पानी पीने का सही समय होता है, किसी भी समय आप पानी को पी सकते हैं, रात में सोने से दो गुंटे पहले तक भी पानी पी सकते हैं, पानी का सेवन मस्तिक्ष कारवे में सुधार करता है, कब से बचाता है, परियाप पानी के सेवन से, शरीर को मधुमे के मरीज, किड़नी, पाचन तन से संबंदित किसी भी रोग के मरीज बिना डॉक्टरी सला के पानी की मात्रा में पढ़िवर्दन ना करें नमबर दो फलो का सेवन हर दिन कम से कम दो वार फलो का सेवन किया जा सकता है एक सामानी व्यक्ति को दिन में 200-200 ग्राम मौसमी फलो का सेवन करना चाहिए लेकिन संत्रा अनार आली ठिंटे फलो का सेवन दिन में ही करें और साथी खाली पेट कभी ना करें फलो का सेवन से ही ही इट, स्ट्रोक, हाई बीपी और हिर्दे रोकों से लड़ने की ताकत मिलती है इसके साथ ही खनीज और विटामिन्स की भी पूर्ती होती है यहाँ एक बार ध्यान दख्ये कि मदू में के मरीज, केला, सीता फल, चीपू और पके आम से परेज करें डॉक्टर की सलापरी फल खाएं बोजन के साथ सलाथ का सेवन जरूर करें सलाथ का सेवन दिन में आप किसी भी समय कर सकते हैं शाम को या रात की समय इसका सेवन नहीं करना चाहिए सलाथ खाने से परेख मातरा में बिटामिन्स, मिर्नल्स, फाइवर मिलते हैं जो पाचन समंदी समस्या को धूर करते हैं गाजर, चुकंदर, अंकुलि दाले, ककड़ी, मक्का, शिमला, मिर्च आदी को आप सलाथ में शामिल कर सकते हैं यहां एक बात आप दियान रखें कि जिन लोगों को सूजन प्रहती है वे सलाथ में बोभी, चना, राजमा, शिमला, मिर्च ना लें इनके बजाए चुकंदर, टमाटर, अगले हुए मूँ, गाजर का सेवन करें मदुमे के मरीजों को क्रीम वा मियोनीस, मिला सलाथ नहीं खाना चाहिए मक्का, पास्ता, मिला सलाथ, छौक, लगा सलाथ वा शेयद में मिले हुए सलाथ का सेवन नहीं करना चाहिए एक सावने व्यक्ति, सावत अनाच का सेवन दिन में दो बार कर सकता है इनने दिन के भोजन में शामिल करें, रात में सोने के 2-3 घंटे पहले भी खा सकते हैं इनमें प्रोटीन और फाइवर होता है, प्रोटीन से मासपेशिया और उत्रकों की मरमत होती है पाइवर से पाचन में वा बजन मियंतर करने में भी मदद मिलती है सलाथ के साथ या सबजी के रूप में सेवन कर सकते हैं सावत अनाच पकाने से पहले विगोनी की प्रिक्रिया अपना है जैसे छोले, चने, लोबिया, इक्तियादी नमबर बाच दूद का सेवन एक वियस्क व्यक्ति को दिन में 400 मिली लीटर दूद पीना चाहिए जिन लोगों को पाचन संबंदी समस्या होती हैं वहे लोग दूद का सेवन ना करें यो प्रिक्त समय सुबह और रात को सोने से आदा गंटे पहले दूद पीने का होता है केल्शियम की पूर्थी करने में, उर्जा बढ़ाने में, कबच की समस्या दूर करने में, ठकावट दूर करने में दूद बहुत मददगार होता है दूद, गरम या गुमुना पी सकते हैं, गर्मियों में ठंडा भी पी सकते हैं, जो पेट की समस्या से जूज रहे हैं, वे समाने तापमान पर इसका सेवन कर सकते हैं डायविटीज और किड्नी के मरीज डॉक्टर की सलापर ही दूद का सेवन करें नमबर 6, सूखे मेवो का सेवन, रोज मेवो का सेवन फाइदेबन होता है, बादाम 6-8, अखरोट 2, किशमिस 5, खजूर 4, अंजीर 2, काजू 4, पिस्ता 4, खवानी 1, अंजीर 2, खजूर और अंजीर आइरन के अच्छे स्रोथ हैं, और अखरोट में ओमेगा 3 अच्छी मात मातरा में पाया जाता है, तो आप इन ही मातरा में इसका इस्तमाल करें, इससे ज़्यादा आप अगर खाएंगे तो यह आपको नुक्सान भी कर सकते हैं, सुबह 7 वजे से शाम 5 बे तक इन्हें खाया जा सकता है, इन्हें बेगोकर रखें, फिर खाएं, ताकि पाचन समस्या ना हो, डाइटरी फाइवर, विटामिन A, विटामिन E, आवश्यक फैटी एसिट, खनीज, प्रोटीन्स, यह सभी इन ड्राइफ फूट से हमारे शरीद को प्राप्त होते हैं, बदू में पीडित तपह, रत्यचाह बाले मरीज डॉक्टर की सला लेकर ही मेवोपा इस्तमाल करें, नमबर साथ, डाल का सेवन, एक सावान व्यक्ती को दिन में 25-300 ग्राम डाल का सेवन करना चाहिए, एक कटोरी डाल को दोपेर के भोजन में खाना ही चाहिए, डालों में प्रोटीन वर्पूर मात्रा में होता है, जो हमारी मास्पेशियो को टिशू के मरमत क के लिए आवर्शेट माना आजाता है, ताल को अबालकर और अंगुन करके खाया जा सकता है, बहुत मसाले के साथ या ज़्यादा तेल में तलकर खाने से परहेज करें, किड्नी संबंदित रोग और यूरिक एसेट की समस्य से जूच रहे मरीज, डाल का सेवन डॉक्टर की सलापनी करना चाहिए, दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए,